तो दोस्तों हमारी सुबह की राम राम हो चुकी है सूर्य दर्शन के साथ और आज दिन रविवार और शाम हमने कुछ इस तरीके से बिताया है। अपने मुंह में चाय पानी डालने से पहले हम पौधों को पानी पिलाना ज़रूरी समझते हैं। अभी सुबह के नौ बज गए हैं और हम फटाफट से तैयार हो रहे हैं, लेकिन उससे पहले ना हमने पूरी सब्जी और चाय बना करके रख दिया है घर वालों के लिए, क्योंकि हम जा रहे हैं लेकिन बाकी लोगों को तो खाना खाना है। और कहाँ की तैयारी हो रही है जानने के लिए आपको देखना पड़ेगा दोस्तों पूरा ब्लॉग। तो अभी हमने घर को अच्छे से लॉक कर दिया है और निकल लिए हैं। तो रास्ते आपको जाने पहचाने से लग रहे होंगे जिन्होंने हमारे पहले ब्लॉग देखे हैं, क्योंकि मैंने ये रास्ते अपने बहुत सारे ब्लॉग में शेयर किए हैं। तो अभी हम आ गए हैं मायके, जहाँ के पुराने रीति रिवाज ना मुझे अच्छे लगते हैं। बहुत सारे तो नहीं, लेकिन ये वाले तो बहुत अच्छे लगते हैं। तो ये देखिए हमारा स्वागत हो गया। कुछ इस तरीके से चाय पानी पिया, उसके बाद ना अपनी बचपन की जगह पर घूमने निकले। तो यहाँ पर सेम लगी है, तुराई लगी है, नींबू तो हम ले जाएंगे तोड़ करके, क्योंकि ना ये नींबू बहुत खाने में स्वादिष्ट लगते हैं। लौकी तोड़ने का मन था लेकिन ना बहुत छोटी छोटी थी। सूरज अस्त होते होते हमारी भी रवानगी दोस्तों मायके से हो चुकी थी। सुबह जब इस रास्ते से निकले थे तो सारी की सारी दुकानें बंद थी, लेकिन शाम वापस जब आए हैं तो सारी की सारी दुकानें खुली हुई हैं और अच्छी खासी भीड़ भी यहाँ पर है। बहुत अच्छा मेला लगा हुआ है। दुकानें देख करके ना तो मुझसे रहा नहीं गया, मैंने सोचा चलो मेला घूम ही लेते हैं, क्योंकि सिर्फ मेला देखने इतनी दूर आए हैं ऐसा तो संभव नहीं है। अब निकले हैं तो ये भी काम कर लेते हैं, एक पंथ दो काज हो गया। यहाँ से मैंने बहुत सारी चीज़ें ली हैं, तो आपको दिखाएंगे कि मैंने कितनी प्यारी प्यारी चीज़ें खरीदी हैं, लेकिन अगले ब्लॉग में, क्योंकि ये ब्लॉग ना बहुत लंबा हो जाएगा। हम नहीं चाहते हैं कि ज़्यादा ब्लॉग लंबा हो और आप लोग ना मेरी आवाज़ सुन करके बोर हो जाएं। तो अभी देखिए बातों बातों में हम पहुँच गए हैं बाराबंकी। तो अभी घर पहुँचेंगे, दरवाज़ा खोलेंगे और अभी ये सामान देख करके आपको लगता है कि हम घूमने मायके गए थे या फिर सामान ढोने गए थे। तो अभी सामान को रखते हैं साइड में, कपड़े बदलते हैं और फटाफट से ना अपनी वही जगह पर आ जाते हैं पुरानी वाली। तो किचन में आने के बाद सब्जियां कट करी। सब्जी जल्दी पक जाए तो कुकर में बना रहे हैं, नहीं तो कढ़ाई में भी बना सकते थे। प्याज, अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची के पेस्ट को अच्छे से भूना, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, उसके बाद गोल्डी सब्जी मसाला डाला है। कटा हुआ गोभी, आलू, टमाटर डाल करके भून लेंगे कुछ सेकंड के लिए, फिर नमक डाल देंगे। अब इसे दो मिनट ढक करके ऐसे ही पकाएंगे। उसके बाद इसमें पानी डालेंगे, फिर ढक्कन लगा करके दो सीटी आने तक पकाते हैं। तब तक हम इधर आटा बना करके रोटियां भी सेक लेते हैं। तो अभी सब्जी और रोटी हमारा तैयार हो गया है। ऊपर से हरा धनिया पत्ती डाल देते हैं। तो हमारा आज शाम का खाना हो गया है। उसके बाद हमारी होने जा रही है गुड नाइट दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट।